Assalamu Alaikum aspirants, आज हमारा टॉपिक है Social system of Islam. तो देख लेते हैं कि Islam जो है वो सोशली कैसे सिस्टम को रन करता है और उसके क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। फर्स्टली इंट्रोडक्शन, जैसे आपका क्वेश्चन भी ऐसे ही स्टार्ट होता है। So man by nature likes to live in a community. Man जो है बाय नेचर वो community में रहने के आ, है कि उसको community में रह, रहता भी है और उसको community की ज़रूरत भी पड़ती है। तो society जो है वो Social System उन चीज़ों से बनती है। सो, जो मैन का साइकिल है, मैन से मुराद सिर्फ मैन नहीं, वुमेन भी है as a human being. From the childhood to old age is kept in consideration, sense and reason endorse that to fulfill his physical, psychological and social needs as everlasting marriage bonds between the spouses is essential. So childhood से लेकर ओल्ड एज तक मैन को जो है वो ज़रूरत होती है फ़िज़िकल अटेंशन की, साइकोलॉजिकल और सोशल उसकी नीड्स भी होती हैं। तो ये सारी जो बॉन्ड हैं वो मैरिज से बनते हैं। society जो है वो स्पाउसेस से बनती है। तो उसके बाद जैसे फ्रेंड्स हो गए और इसके अलावा रिश्तेदार, तो सारा ख़ानदान का जो सिस्टम है Social System वो स्पाउसेस से स्टार्ट होता है। Quran आ, क्या कहता है आयत नंबर थर्टी टू और थर्टी थ्री में, और सूरत का नंबर है twenty four, and marry those among you who are single, कि मतलब कि आपको किस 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 से शादी करनी चाहिए ये सारा बताता है ये Quran की आयत एज अ रेफरेंस। इसके बाद रिलेशनशिप जो हैं वो प्रोहिबिटेड है मैरिज के लिए, कौन कौन से Islam ने जो हमें बताए हैं Quran के ज़रिए। सबसे पहले सेवन रिलेशनशिप्स हैं जो सूरह निसा में आ, हमें बताए जाते हैं। सबसे पहले मदर से आ, मतलब कि मैरिज नहीं हो सकती, डॉटर से, सिस्टर से, पैटर्नल आंट से, मैटरनल आंट से, और the daughters of the brothers and the daughters of the sisters, जो भांजी और भतीजियाँ होती हैं, ठीक है। उसके बाद रिलेशनशिप्स बाय फॉस्ट्रेज, फॉस्ट्रेज के बाद रिलेशनशिप कैसे, every relationship which is prohibited for marriage owing to lineage is also prohibited owing to fosterage. तो जो लीनेज का आ, मतलब कि जो खून के रिश्तों का आ, मना है शादी शादी जिसमें हमें ये सेवन रिलेशनशिप्स किए, तो ये जो मतलब रज़ाई माँ रज़ाई माँ से जो बच्चे होते हैं उनसे भी शादी करना जायज़ नहीं होता। तो ये इसका रेफरेंस है आ, मालिक बिन अनस के हदीस से, ठीक है। फिर है रिलेशनशिप्स बाय मैरिज। मैरिज मतलब ये भी Islam ने बताया है कि आप किस किस से रिलेशन मतलब मैरिज का रिलेशन हो सकते हैं। The daughter in law, <clears throat> जो है वो प्रोहिबिटेड है for the father and the mother in law, the wife's wife's daughter और the wife sister and both nieces of the, ये फिर से रिपीट हुआ है, ठीक है। ये उसके थोड़ा सा ब्रीफली है कि कौन कौन से मोर दूसरे रिलेशनशिप्स हैं जिनसे मैरिज नहीं हो सकती। फिर है राइट्स और ऑब्लिगेशंस ऑफ द स्पाउसेस, कि स्पाउसेस के राइट्स क्या है, उनके ऑब्लिगेशंस क्या है। ये थोड़ा अरबिक जो है वो मिक्सअप हो गई है। सबसे पहले men are the guardians of womens because of God's has God has given the one more preference over the other. तो ये जो आयत है कि वुमेन के ऊपर अल्लाह ताला ने मर्द को कव्वाम बनाया। कव्वाम की मीनिंग जो है गार्डियन की, एज मतलब कि फाइनेंशियल और दूसरे मामलात में भी कि मर्द को जब स्पाउसेस में आते हैं तो मर्द का एक दर्जा बढ़ जाता है, बाकी वो बराबर होते हैं। और और वो उनको क्यों किया है, क्योंकि वो फाइनेंशियली सपोर्ट करते हैं और दूसरा भी आ, कुछ हैं चीज़ें, ठीक है। आ, ये आ, है ला यजअल लकुम अन तरिसुन निसाह करहा, ठीक है। ये भी है कि women nor by treating them with harshness, womens को है सॉरी मेंस को है कि वो वुमेंस के साथ हार्शनेस के साथ ट्रीट नहीं करेंगे। ये भी हुक्म है, ये मतलब ये मना किया गया है, प्रोहिबिशन है। पॉलीगैमी के बारे में आ, ये आयत है कि पॉलीगैमी जो है वो कैसे अल्लाह ताला की तरफ से इजाज़त है शादियों की, कि आप एक कर सकते हो, दो दो कर सकते हो, तीन तीन, चार चार। तो अगर आप एक को भी सही से आ, मतलब कि निभा नहीं सकते तो आपको एक भी जायज़ नहीं है। तो ये रेफरेंस है आज सूरह निसा का थ्री और फोर आयत, ठीक है। Rights and responsibility of women, जब मैन की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं फाइनेंशियली और दूसरी और तो वुमेन की भी हैं। वुमेन की है, women have the same rights as a man. After divorce मेहर जो है वो उसका राइट है। हालांकि जो मेहर है वो आपको at a time of marriage मतलब निकाह होने के बाद दिया जाए, ठीक है। <clears throat> No one can compel any woman for force marriage, कि मैरिज जो है वो Islam में फोर्स्ड फोर्सफुली नहीं कराई जा सकती। Women are independent after having divorce और in case of death of husband, ठीक है। ये इद्दत और फिर बाद के मामलात हैं। Women have their shared inheritance, तो उनको इनहेरिटेंस का भी शेयर दिया जाएगा। Directives related to widows, widows के uh, ये भी राइट अल्लाह ताला ने बयान किए टू थर्टी फाइव आयत में। स्टेबिलिटी ऑफ मॉडर्न society, ये कुछ हैं इसके कि स्टेबिलिटी और मॉडर्न society में ये क्वेश्चन है 2015, 2014 और 2013 के।
ठीक है, इसके बाद है इद्दत का, इद्दत के मामलात की इद्दत जो है वो क्या, इद्दत ऑफ अ विडो जो है वो four months and ten days की होगी और after the waiting period expires the wife is free to do whatever she seems appropriate herself. तो इद्दत के बाद वो अगर शादी करना चाहती है या नहीं करना चाहती वो उस पर डिपेंड करता है या ठीक है। फिर नॉर्म्स और जेंडर इंटरेक्शन वो भी Islam हमें बताता है, आयत के रेफरेंस से थर्टी वन आयत है, twenty seven, twenty eight, twenty nine, ठीक है। ये है restrain their eyes and guard their private. फिर है मतलब अल्लाह ताला ने हिफाजत के आ, बताए हैं इन आयत में कि अल्लाह आपको अपनी हिफाजत करनी है, अपनी नज़रों की हिफाजत करनी है। फिर है <clears throat> ये कुछ रेफरेंसेस हैं कि अपनी मतलब कि नज़रों की इनकी हिफाजत की जाए। फिर है one must one must properly guide, ये ये भी है कि फादर इन लॉ और हस्बैंड और सन्स इनके क्या रिलेशनशिप्स हैं, पेरेंट्स की क्या हैं। तो Social System में सारी चीज़ें आ जाती हैं कि पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं और फिर ये देख लेते हैं and we enjoined man to show kindness to his parents, कि मैन को एक है अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया है कि अल्लाह अपने पेरेंट्स के साथ काइंडनेस करें। So that's all for social system. If you have any question about it then comment.